नमस्कार दोस्तों, आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो लोग the kerala story को देखकर सवाल खड़े कर रहे हैं। ये वीडियो उन सभी सवालों का जवाब देने के लिए है दोस्तों, इसलिए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आप ऐसे लोगों की आंखें खोल सकें, उन्हें धड़ाके से जवाब दे सके। दोस्तों, सिर्फ भारत ही नहीं बल्कि अमेरिका, कनाडा और इसके अलावा द ग्रेट ब्रिटेन भी Love Jihad के इन मामलों से परेशान है। कितने भयानक तरीके से यहां पर Love Jihad के मामलों को अंजाम दिया जा रहा है। इनसे तो भारत भी पीछे छूट गया है। भारत से ज्यादा Love Jihad इन देशों में फैलाया जा रहा है और नाबालिग लड़कियों को यहां पर चंगुल में फंसाया जा रहा है। दोस्तों, इसके लिए यहाँ की जो अंग्रेजी सरकार है, इन्होंने पूरी लिस्ट जारी कर दी है। इन इस Love Jihad के विरोध में लोगों की लिस्ट जारी कर दी है। दोस्तों, यहाँ पर यूके से तो एक मामला पहले भी सामने आया था जो मैंने आप लोगों को बताया भी था कि किस तरह यूके में नाबालिग लड़कियों को फंसाया जा रहा है, उन्हें देह व्यापार में धकेला जा रहा है, उन्हें आतंकवादी बनाया जा रहा है, उन्हें किस तरह Love Jihad में फंसाकर बाजारों में बेचा जा रहा है। दोस्तों, ये इतना भयानक चेहरा है Love Jihad का, जिनको सुनकर रूह कांप जाए, जिसको, जिसको सुनकर लोगों के रोंगटे खड़े हो जाएं। दोस्तों, ये जो चीजें हैं भारत में, जो Love Jihad चल रहा है, ये अब से नहीं चल रहा, ये तब से चल रहा है जब मोहम्मद कासिम का वक्त हुआ करता था, जब मोहम्मद कासिम की सत्ता थी, तब हिंदू धर्म की जो महिलाएं होती थी, तलवार की धार की नोक पर रखकर उन पर कब्जा किया जाता था और उनका धर्म परिवर्तन कराया जाता था। दोस्तों, तब इनके पास सत्ता थी तो ये तलवार की धार का इस्तेमाल कर लेते थे, तलवार का इस्तेमाल कर लेते थे। आज इनके पास सत्ता नहीं है तो इन्होंने अपना तरीका ही बदल दिया है। ये Love Jihad करके ही धर्म परिवर्तन करा रहे हैं और महिलाओं के साथ गलत व्यवहार कर रहे हैं, उन्हें आतंकवाद में झोंक रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पर जो जिहादी हैं अब बौखला रहे हैं। देखिए दोस्तों, दो फिल्में जिन्होंने सनातनियों की आंखें खोली हैं, जिन्होंने हिंदुओं की आंखें खोल दी हैं, जिसके बाद हिंदू जाग रहा है, अत्याचार सहने के बाद भी हिंदू जाग रहा है, जिसके बाद यहाँ पर Love Jihad के खिलाफ आवाज उठाई जा रही है, जो पेश हुई है the kerala story के रूप में। इससे पहले जो हिंदुओं को जगाने वाली फिल्म आई थी the kashmir files, और अब आई है the kerala story, जिसका लगातार पूरे जन समर्थन मिल रहा है, पूरा यहाँ पर समर्थन मिल रहा है। पर कुछ ऐसा वर्ग है जो इसके खिलाफ जा रहा है, वो है लेफ्ट लिबरल बिरादरी। दोस्तों, ये बिरादरी सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि बाहर देशों में भी एक्टिव है। तभी तो यूरोप की जो हालत है आज, वो इसी बिरादरी की वजह से है।
ये दोस्तों, यहाँ पर जो ये लेफ्ट लिबरल बिरादरी है, इसको लगातार कांटे चुभ रहे हैं कि the kerala story को इतना समर्थन क्यों मिल रहा है। दरअसल दोस्तों, ये पहली फिल्म नहीं है जिसने जिहाद के खिलाफ आवाज उठाई है। इससे पहले भी दो फिल्में बन चुकी है। 2015 में ब्रिटेन जिहादी राइट ब्राइट, इसके अलावा साल 2020 में नेटफ्लिक्स पर आई कैलीफेट। ये दोनों ही movie ऐसी हैं जो Love Jihad के लिए बनाई गई थी, जिनमें दिखाया गया है कि किस तरह Love Jihad किया जाता है। लगातार दोस्तों यहाँ पर लेफ्ट लिबरल बिरादरी के पेट में दर्द हो रहा है, जिसके चलते वो इस फिल्म पर बैन लगाने की बात कर रहे हैं और कुछ ने तो बैन लगा भी दिया है। पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस फिल्म पर पश्चिम बंगाल में बैन लगा दिया है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री यहाँ पर उन्होंने भी एम के स्टालिन, उन्होंने भी थिएटर्स में इस फिल्म को चलने, चलाने से मना कर दिया है और इसमें हवाला क्या दिया है, इसमें अपने बचाव में बातें रखी हैं कि इससे कानून व्यवस्था बिगड़ सकती है। डायरेक्ट उन्होंने नहीं कहा है, थिएटर्स के मालिक को कुछ भी बहाना बना देने के लिए कह दिया है और कह दिया है कि ये फिल्म थिएटर्स में नहीं चलनी चाहिए। दोस्तों, लेफ्ट लिबरल बिरादरी के लगातार इस फिल्म के समर्थन में जो लोग आ रहे हैं उसकी वजह से पेट में दर्द हो रहा है। दोस्तों, ऐसा नहीं है कि ये मुद्दा जो केरल के लिए उठाया गया है ये पहली बार उठा है। साल 2009 में क्रिश्चियंस ने ये मुद्दा उठाया था, जिसके बाद साल 2010 में तब के मुख्यमंत्री वी एस अच्युतानंद जी ने तो साफ तौर पर यह कह दिया था कि आने वाले 20 सालों में यहाँ पर जो केरला है वो इस्लामिक स्टेट बन जाएगा अगर ये Love Jihad इसी तरह चलता रहा तो। इसके अलावा साल 2012 में कांग्रेस के मुख्यमंत्री ओमान चंडी ने तो यहाँ पर विधानसभा में आंकड़े भी रख दिए थे कि साल 2009 से साल 2012 के बीच में कितने धर्म परिवर्तन हो चुके हैं। हिंदू महिलाओं के एक सौ पचानवे धर्म परिवर्तन के मामले सामने आए थे और जबकि क्रिश्चियंस के बारे में कहा गया था कि चार सौ पचानवे यहाँ पर जो क्रिश्चियन हैं उन महिलाओं का धर्म परिवर्तन किया जा चुका है। लगातार दोस्तों यहाँ पर ये जो लेफ्ट लिबरल बिरादरी है देश में ऐसा नैरेटिव फैला रही है कि मुसलमानों के विरोध में बीजेपी ये करा रही है। पर दोस्तों इससे पहले जो मुख्यमंत्री, पहले ईसाई धर्म के लोगों ने, फिर मुख्यमंत्री वी एस अच्युतानंद और इसके अलावा उमान चंडी जो कांग्रेस के नेता थे, यानी कि कांग्रेस ने भी इसका संज्ञान लिया है और इसके बारे में आवाज उठाई है। तो यहाँ पर ये तो कहा ही नहीं जा सकता कि बीजेपी ये नैरेटिव सेट कर रही है और मुसलमानों का विरोध कर रही है। इसके अलावा दोस्तों यूरोप में जो आज के हालात हैं वो इसी लेफ्ट लिबरल बिरादरी के कारण है, क्योंकि यहाँ पर जो ह्यूमन राइट्स हैं, विमेन राइट्स और इमिग्रेंट राइट्स, इन तीनों का ही हवाला देकर यहाँ पर लेफ्ट लिबरल बिरादरी अपना दबदबा जमाने में कामयाब हो रही है। दरअसल विशेषज्ञों की माने तो अब जो पीढ़ी चल रही है ना, उसके अलावा जो आगे की पीढ़ी आएगी स्पेशलिस्ट ने यही, विशेषज्ञों ने यही कहा है कि जो आने वाली पीढ़ी है उस समय पर यूरोप एक इस्लामिक, यूरोप इस्लामिक बन जाएगा। दोस्तों इस तरह की बात की गई है। ये स्थिति बहुत भयानक है दोस्तों, और इस स्थिति को ये लेफ्ट लिबरल बिरादरी लोगों के सामने पेश कर रही है, पर जो जनता है वो इसको देख नहीं पा रही है। दोस्तों यहाँ पर जो सारी चीजें हैं वो हो रही है और लेफ्ट लिबरल बिरादरी एक्टिव हो रही है और अपना जो काम उन्हें करना है वो काम करने में वो धीरे-धीरे कामयाब हो रही है। धीरे-धीरे हर देश को वो खोखला कर रही है। इनका मोटिव यही है कि ज्यादा से ज्यादा इन्हें इस्लामिक देश बनाने हैं, जिसके चलते ये धर्म परिवर्तन करा रहे हैं। दोस्तों ब्रिटेन में भी यही चल रहा था। ब्रिटेन में भी नाबालिग लड़कियों को 13 से 20 साल तक की लड़कियों को लगातार टारगेट किया जा रहा था और ज्यादातर नाबालिग लड़कियों को किया जा रहा था, जिससे कि वो उनके चंगुल में आसानी से फंस जाएं। उन्हें आतंकवादी बनाने के लिए, उन्हें प्रोस्टिट्यूशन में डालने के लिए, उन्हें नशे की जो हालत में लाने के लिए लगातार एक गैंग काम कर रही थी, जिस गैंग के चलते इन लड़कियों की, इन बच्चियों की जिंदगी बर्बाद की जा रही थी। पर यहाँ पर कोई भी इन पर सवाल उठाने वाला, इन पर एक्शन लेने वाला, इसका विरोध करने वाला पैदा नहीं हुआ। जिसके बाद यहाँ पर जो पुलिस भी थी वो भी इनसे डरती थी कि अगर हम इनके खिलाफ बोलेंगे तो ये लगेगा कि हम इस्लाम का विरोध कर रहे हैं। लेकिन जब ब्रिटेन की गृह मंत्री ने इस बात का संज्ञान लिया तो उसके बाद प्रधानमंत्री ने भी यहाँ पर एक कमेटी बिठाई जिसकी जांच शुरू हो रही है और यहाँ पर एक्शन शुरू हो गया है। दोस्तों यहाँ पर लव लगातार ये सारी चीजें, ये लेफ्ट लिबरल बिरादरी मिलकर Love Jihad का साथ दे रही है, जिसके चलते Love Jihad लगातार फैल रहा है और जो यहाँ पर धर्म परिवर्तन बड़े पैमाने पर कराया जा रहा है। लड़कियों को आतंकवाद की आग में झोंका जाता जा रहा है। लेफ्ट लिबरल बिरादरी फिर भी यहाँ पर ये सारी चीजें कर रही है। दोस्तों आजादी के बाद, भारत के आजादी के बाद ये लेफ्ट लिबरल बिरादरी जो यहाँ पर दिखाती थी कि इनसे ज्यादा अच्छा कोई नहीं है, बल्कि यही देश को कचोट रही थी, यही ऐसे लोगों को सपोर्ट दे रही थी। आज जो यहाँ पर इनका सपोर्ट खत्म हो रहा है तो यहाँ पर इन लोगों को फड़फड़ाने की आवाजें सुन रही है। दरअसल ये लोग वोट के लिए इस तरह की राजनीति कर रहे हैं और बाकी इनकी मंशा जो क्या है ये सभी को पता है। तो दोस्तों Love Jihad जो फैल रहा है उसके खिलाफ बनी the kerala story का विरोध लगातार हो रहा है। अब जाहिर सी बात है दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि इस वीडियो में मैंने आपको क्या बताया है। जाहिर सी बात है दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि इन विरोधियों को किस तरह आप लोगों को जवाब देना है, क्योंकि ये लेफ्ट लिबरल बिरादरी ऐसी है जो सर तन से जुदा नारे लगाने वालों को तो यहाँ पर जो है पीड़ित बता देती है और जो सर तन से जुदा सही में करा कर बैठे हैं, यानी कि उनसे पीड़ित लोग हैं, उन्हें ही आरोपी बना देते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मुलाकात होगी ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए देखते रहिए Think Tank.